प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका o2ndigitaleducation में। मैं tarun, आपका बायो टीचर। प्यारे बच्चों, शुरू कर रहे हैं आज हम Kingdom monera। अच्छा, ये Kingdom monera Classification चैप्टर है, उसका एक टॉपिक है। इस दुनिया में बहुत सारे ऑर्गेनिज्म हैं, सभी को क्लासिफाई करने के लिए बहुत सारे क्या है, टेक्निक्स की जरूरत पड़ी है, क्योंकि बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, लाखों स्पीसीज हैं। अब इन लाखों स्पीसीज को, मिलियंस स्पीसीज को समझने के लिए हमें क्या करना पड़ा है, क्लासिफाई करना पड़ा है, क्लासिफिकेशन करना पड़ा है। तो बेटा चैप्टर का नाम है Biological Classification, और Biological Classification में Kingdom monera है। Kingdom monera जो है व्हिटेकर साइंटिस्ट ने दिया था, है ना। व्हिटेकर ने फाइव क्लास जो दिए थे, जैसा हम बात कर चुके हैं अभी पुराने क्लास में कि five class kingdom, five class kingdom, बेटा फाइव क्लास किंगडम है। इस फाइव क्लास में monera, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी और एनिमेलिया, एनिमेलिया है ना। तो ये पांच किंगडम है, ये पांच किंगडम है जिनको व्हिटेकर ने बताया था, और ये पांचों किंगडम ही वन बाय वन हम समझेंगे। तो आज शुरू कर रहे हैं इस लेक्चर में Kingdom monera, Kingdom monera। तो बेटा अगर Kingdom monera की हम बात करें तो monera किंगडम किसका है? बैक्टीरियाओं का। monera किंगडम किसका है? मेनली बैक्टीरिया किंगडम। सारे बैक्टीरिया क्या है इस किंगडम के मेंबर हैं। बैक्टीरिया जल, थल, अग्नि, आकाश सब में मिलेगा बैक्टीरिया। सॉइल में जाए सॉइल में मिलेगा, अगर सॉल्टी वाटर में चले जाए वहां भी मिलेगा, अगर बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर के फॉल्स में चले जाए वहां भी मिलेगा, अगर इंटेस्टाइन में चले जाए तो अंदर भी मिलेगा, बाहर भी मिलेगा। कौन? बैक्टीरिया। नाम तो बैक्टीरिया है और इनकी सेल भी सिंपल है, लेकिन इनके अंदर बेटा जीने की क्वालिटी क्या है, बहुत जबरदस्त है। इनके अंदर जीने की क्वालिटी इतनी जबरदस्त है कि अगर इनको खाने का, अगर इनको खाने का जो एटमॉस्फेयर या खाने का जो मटेरियल है वो दूसरा भी दिया जाए, अगर इनको खाने का मटेरियल दूसरा, सपोज अगर कोई हमें कहे कि भाई अब आज से आपको सेलुलोज घास खानी है, है ना, तो हम जी नहीं पाएंगे, हमारे इंटेस्टाइन नहीं पचा पाएंगे। लेकिन इन बैक्टीरियाज के अंदर ये क्वालिटी होती है कि अच्छा ग्लूकोज खाता है। अगर बैक्टीरिया क्या खाता है, ग्लूकोज, कोई बैक्टीरिया है जो ग्लूकोज खाता है, लेकिन हम उसे क्या लैक्टोज दें, अगर हम उसे लैक्टोज दें तो भी क्या है वो जिंदा रह जाएगा। अब ग्लूकोज नहीं मिले तो कोई बात नहीं, लैक्टोज से जी लेंगे। तो ये है बैक्टीरियाज की क्वालिटी। क्वालिटी तो बैक्टीरियाज की बहुत सारी है, बहुत ज़्यादा क्वालिटीज हैं। अगर हम देखें बैक्टीरिया सारे के सारे आते हैं प्रोकैरियोटिक सेल में, जैसा हमने अभी देखा था, क्योंकि प्रोकैरियोटिक है, इनके अंदर ट्रू न्यूक्लियस नहीं है। अगर एक बैक्टीरिया को देखें, है ना, अगर हम एक बैक्टीरिया का डायग्राम बनाएँ या बैक्टीरिया को ड्रॉ करके देखें तो हम इस तरीके से वी कैन सी देख सकते हैं। जो बैक्टीरिया है उसके ऊपर म्यूसिलेजिनस शीथ मिलेगा। क्या मिलेगा बेटा? म्यूसिलेजिनस शीथ मिलने वाला है, कवरिंग मिल सकती है, कोटिंग हो सकती है बैक्टीरिया के ऊपर, होल बैक्टीरिया, ओके, कोटिंग हो सकती है, है ना, म्यूसिलेजिनस शीथ की कोटिंग हो सकती है। अंदर सेल वॉल है, बैक्टीरिया की जो वॉल है आपको पता ही है पेप्टाइडोग्लाइकन की बनी हुई होती है। किसकी बनी हुई है बच्चों? पेप्टाइडोग्लाइकन। जो बैक्टीरियल वॉल है पेप्टाइडोग्लाइकन की बनी हुई है। और inside due to the folds, है ना, अगर हम अंदर की बात करें तो अंदर क्या है, फोल्ड बन रहा हुआ है प्लाज्मा मेम्ब्रेन का, है ना। अगर मैं बात करूं तो क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन का फोल्ड बना हुआ है, और इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के फोल्ड को कहते हैं मीजोसोम। क्या कहते हैं बच्चों? मीजोसोम। ये मीजोसोम है। और यहां पर एक प्यारी सी स्ट्रक्चर है जो बिल्कुल कैसी कंडीशन में है, ओपन, ओपन है, थ्रेड लाइक कंडीशन है। कैसी कंडीशन है? थ्रेड लाइक कंडीशन है, जो कि हमारा क्या है, न्यूक्लियोइड। क्या है बच्चों? न्यूक्लियोइड, वो न्यूक्लियोइड है। और अगर मैं बात करूं अंदर मटेरियल की, अगर मैं बात करूं अंदर मटेरियल की, तो इसमें साइटोप्लाज्म भरा हुआ है, साइटोप्लाज्म भरा हुआ है बच्चों, ठीक है। फ्लैजिलम की बात करें, यहाँ पर क्या है, फ्लैजिलम भी लटका हुआ है, एक फ्लैजिलम भी बना देते हैं, फ्लैजिलम हम ज्यादा भी फ्लैजिलम बना सकते हैं, है ना, एक फ्लैजिला, दो फ्लैजिला, दो से भी ज्यादा फ्लैजिला हम बना सकते हैं, ठीक है। अगर एक फ्लैजिला है तो मोनोफ्लैजिलेटेड, दो है तो डाइफ्लैजिलेटेड, तीन है तो ट्राइफ्लैजिलेटेड या फिर मल्टीफ्लैजिलेटेड हो जाता है, ठीक है। इधर है तो ये हो गया मोनो, इधर एक और हो गया तो बाइफ्लैजिलेटेड। कहने का मतलब ये है कि फ्लैजिला के बेस पे भी हम इनको क्लासीफाई कर सकते हैं। अगर लेबल की बात करें, कुछ और एक और स्ट्रक्चर होती है, छोटी छोटी स्ट्रक्चर्स यहाँ पे बनी हुई होती है, उनको पिली बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चे? पिली, है ना। कुछ छोटी छोटी स्ट्रक्चर्स और रहती हैं यहाँ पर, है ना। अगर बैक्टीरिया के ऊपर की वॉल को पूरी को देखा जाए, है ना, तो वो क्या है, हम, हम उनको पिली बोल सकते हैं, इस तरीके से।
है ना। तो ये स्ट्रक्चर्स है पिली। तो प्यारे बच्चों अगर हम देखें डायग्राम को, अगर स्ट्रक्चर को देखें तो बड़े आसानी से हम स्ट्रक्चर को बना सकते हैं। और इस स्ट्रक्चर को अगर लेबल करने की बात आए तो इनसाइड जो लिक्विड भरा हुआ है, the liquid which is present inside, उसको बोलते हैं हम साइटोप्लाज्म। क्या बोलेंगे बच्चे? साइटोप्लाज्म। This is cytoplasm, ये साइटोप्लाज्म है, ठीक है। यहां पर साइटोप्लाज्म में बेटा कुछ राइबोसोम भी हैं, सेवेंटी एस टाइप। कौन से? Seventy S type. Seventy S type क्या है? राइबोसोम भी है। प्रोकैरियोट्स हैं। monera का फीचर क्या है? monera में बेटा, monera में क्या है कि भाई प्रोकैरियोट्स हैं। कौन है? प्रोकैरियोट्स। और प्रोकैरियोट्स में मेन ग्रुप कौन है? बैक्टीरिया। मेन ग्रुप कौन है? बैक्टीरिया। भाई bacteria is main group in prokaryotes. Labelling की बात करें, this is nucleoid, nucleoid, mesosome, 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 pili, flagellum, ठीक है, फ्लैजिलम है ना। यहां पर फ्लैजिलम की बात करें तो ये क्या है? फ्लैजिलम है। इनसाइड ये मीजोसोम है, रेस्पिरेटरी ऑर्गन का काम करता है। पिली हो गई, ऊपर ये भीतर प्लाज्मा मेम्ब्रेन, और ये क्या है हमारा साइटोप्लाज्म, या फिर हम इसको क्या बोलेंगे? सेल वॉल है, सॉरी सेल वॉल बोलेंगे, ठीक है। सेल वॉल है पेप्टाइडोग्लाइकॉन की बनी हुई है, जो सेलुलोज की नहीं है यहाँ पर सेल वॉल। यहाँ पर सेल वॉल किसकी है? पेप्टाइडोग्लाइकॉन, ठीक है। ये है पिली। इन स्ट्रक्चर्स को बोलेंगे क्या बच्चे? Pili, P I double L I, pili, okay. ये पिलीज है। तो I think बेटा ये समझ में आ गया होगा डायग्राम हम बैक्टीरिया का कैसे बनाए। एक प्रोकैरियोटिक सेल भी बनानी हो तो भी हम इसे इजीली बना सकते हैं। देखिए जब तक हम प्रैक्टिस नहीं करेंगे डायग्राम्स की, वो हमसे आने वाले नहीं है। अगर यहाँ पर बात करें सेवेंटी एस टाइप किसकी, सेवेंटी एस टाइप राइबोसोम की, सेवेंटी एस टाइप राइबोसोम की, तो सेवेंटी एस का मतलब है स्वेजवर्ग। ये राइबोसोम की यूनिट है, स्वेजवर्ग एस है।
एक इंस्ट्रूमेंट के थ्रू हम क्या पता लगाते हैं, इसको लगाते हैं कि जो जितने राउंड पर सेडिमेंट हो जाता है, अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज नाम का इंस्ट्रूमेंट होता है जो सेंट्रीफ्यूगेशन पर, on the basis of centrifugation, है ना, डेंसिटी के बेस पर पता लगाता है कि कौन पार्टिकल कितने एस पे सेडिमेंट होता है। तो बेटा ये क्या है, 70 एस पे सेडिमेंट हो जाता है। लेकिन जो डेवलप सेल है, जो एनिमल सेल है, प्लांट सेल है, वहाँ पर सेडिमेंटेशन का क्या होता है, 80 एस, वहाँ पर क्या है, 80 एस टाइप होता है। तो ये नेक्स्ट चैप्टर में सेल वाले में अच्छे से डिस्कस करेंगे कि राइबोसोम की सब यूनिट क्या है, कैसे कैसे ये, आ, जॉइंट रहती हैं। ओके, तो आज अभी हम समझेंगे क्या, बैक्टीरिया। तो बेटा ये बैक्टीरिया का डायग्राम है जो कि monera के मेन मेंबर्स हैं। अगर हम बात करें मोनेरास के अंदर तो बैक्टीरिया सभी जगह मिलने वाले हैं। हेलोफाइल्स है ना, सॉल्टी वाटर में, है ना, थर्मोएसिडोफिलस बहुत हाई टेम्परेचर पर भी मिलने वाले हैं, ठीक है। मिथेनोजेंस जहां पे क्या है, मीथेन गैस है, लेकिन ये जो क्रिटिकल एरिया में रह रहे हैं इन सभी बैक्टीरियाओं को अलग ग्रुप में रखा है। बैक्टीरिया भी दो ग्रुप में बना रखे हैं, कितने ग्रुप में, दो ग्रुप में बना रखे हैं, आर्की बैक्टीरिया और you bacteria, ठीक है। लेकिन आर्की बैक्टीरिया you bacteria से पहले हम समझेंगे शेप के बेस पर बैक्टीरिया। शेप के बेस पर भी क्या है बैक्टीरिया, चार तरीके के हैं। कितने टाइप के हैं बच्चों, चार मेन तरीके हैं जो शेप के बेस पर हैं। एक तो क्या है, अगर हम बात करें कोकाई, है ना, अगर हम बात करें, ये बेटा स्ट्रक्चर है बैक्टीरियाज की, आप देख सकते हैं यहाँ पर, है ना, सेम है, राइबोसोम है, है ना, लाइक this पिली, है ना, ये बाहर के हैं, फ्लैजिलम हो गया है, कैप्सूल ऊपर का, है ना। अगर यही बात करें तो क्या कैप्सूल भी है ना, ये जो ऊपर का म्यूसिलेजिनस शीथ है, हम इसको क्या बोल सकते हैं, कैप्सूल। ये हो गई हमारी क्या सेल वॉल, ये क्या कैप्सूल बोल सकते हैं, जो क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है बैक्टीरिया को क्रिटिकल कंडीशन से जो बचाता है। बेटा अब बात करेंगे डिफरेंट शेप्स ऑफ बैक्टीरिया। ये एनसीईआरटी का टॉपिक है, एनसीईआरटी का डायग्राम है। चार तरीके के मेन बैक्टीरिया है, है ना। एक क्या है हमारा सबसे पहला कोकाई, है ना, कोकस, डिप्लोकोकस, है ना, स्ट्रेप्टोकोकस, इस तरीके के बैक्टीरिया कोकाई, है ना। बेसिला, बेसिलस, है ना, बेसिलस, लैक्टोबेसिलस, दही का बैक्टीरिया वगैरह, है ना, तो वो इस तरीके के हैं। दिस इज प्लूरल, है ना, ये क्या है बच्चे, प्लूरल है। ये कंडीशन क्या है, प्लूरल, प्लूरल है। सिंगुलर करेंगे तो क्या हो जाएगा, कोकस, क्या, कोकस, है ना, डिप्लोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस, तो ये है कोकस। अगर हम यहाँ पे क्या करें बेटा, सिंगुलर की बात करें तो कोकस।
कोकस। बेसिलाई बेसिलस, ये प्लूरल है तो सिंगुलर बेसिलस, बेसिलस। ओके, अगर हम इसकी बात करें स्पाइरल ना, मतलब स्पाइरल तरीके के है ना, होता है ना स्पाइरल बाइंडिंग, स्पाइरल कंडीशन में, तो स्पाइरल कंडीशन में क्या है, ये रॉड शेप हो गए आपके सीधे सीधे, है ना, ये स्पाइरल कंडीशन में, तो स्पाइरुलम सिंगुलर की बात करें, एक बैक्टीरिया को बोलेंगे स्पाइरल को स्पाइरुलम, ठीक है। और ये विब्रियो कई सारे हैं, तो एक बोल होता है विब्रियम, ठीक है, विब्रियम, ठीक है। तो बेटा एक है क्या हमारा विब्रियम, ओके। तो ये है ड्रॉप लाइक स्ट्रक्चर है, है ना, ड्रॉप ड्रॉप जैसे होते हैं विब्रियो, कॉलेरा वगैरह, है ना। स्पाइरिला स्पाइरुलम होते हैं, बेसिलाई बेसिलस टाइप के होते हैं, कोकाई कोकस, न्यूमोनिया के बैक्टीरियाज भी कोका, कोकस टाइप होते हैं ना। तो ये क्या है, राउंड राउंड शेप है सारे के सारे, ये रॉड शेप है, है ना, वो इन्वर्टेड इन्वर्टेड कॉमास की तरह है, है ना, कॉमा कॉमा कॉमा, ओके, ऐसे ऐसे कॉमास के टाइप के कॉमास। तो ये है कौन बेटा, विब्रियो कॉमा वाले। तो आई थिंक क्लियर हो गया होगा बेटा। On the basis of shape, on the basis of shape क्या है, बैक्टीरिया फोर टाइप के हैं। आपका बेसिलस हो गया, आपका स्पाइरलम टाइप का हो गया, कोकाई हो गया, और चौथा आपका आ, मेन कोकस, कोकस, बेसिलस, स्पाइरलम और विब्रियो टाइप का। तो बच्चों अब हम बात करेंगे बैक्टीरियाज के अकरेंस के बेस पर टाइप की। है, अगर हम अकरेंस के बेस पर देखें तो bacterias are mainly two type. जो बैक्टीरिया है वो नंबर वन कौन से है, आर्किया बैक्टीरिया, ठीक है। नंबर वन है कौन से बेटा आपके, आर्किया बैक्टीरिया, है ना। जो आर्किया बैक्टीरिया है, archaea bacteria most critical condition पर जीने वाले बैक्टीरिया है। जैसा मैंने बोला सॉल्टी एरिया में भी मिल सकते हैं, है ना। और अगर सॉल्टी एरिया में मिल रहे हैं तो इनको बोलेंगे उस टाइम पर क्या, जो सॉल्टी हैबिटेट है जहां पर सैलिनिटी बहुत ज्यादा है, तो हेलोफाइट्स, ठीक है। अगर टेम्परेचर बहुत ज्यादा है वहां भी है, वो कंडीशन क्या है आपकी, वो कौन है, थर्मो एसिडोफिलस, ठीक है। मीथेनोजेंस है ना, जो मेथेन गैस बना रहे हैं। मीथेनोजन कौन है, जो मेथेन गैस बना रहे हैं, सी एच फोर मीथेनोजेंस, जो कि क्या है, रूमिनेंट के गट में रहते हैं, है ना, मीथेनोजेंस, G E N S, ठीक है। तो मीथेनोजेंस हैं, सी एच फोर गैस जो बना रहे हैं, मैथेन गैस या फिर बायोगैस, या फिर बायोगैस। तो माइक्रोब्स का जो अगर इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस देखा जाए तो बैक्टीरिया क्या है, बायोगैस प्रोडक्शन में भी क्या करते हैं, काउडंग की हेल्प से, अ, बायोडेक, अ, गैस प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं, ठीक है। मेथेनोजेंस हैं, मेथेनोजन, ठीक है। थर्मोएसिडोफिलस है, हेलोफाइल्स हैं, मेथेनोजेंस हैं। तो बेटा ये आर्की बैक्टीरिया है। कुछ बैक्टीरिया ऐसे भी होते हैं जो अपना खाना खुद फॉर्म करते हैं, ठीक है, वो कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया हैं। कौन से हैं? कीमोसिंथेटिक, ठीक, वो आएँगे नेक्स्ट ग्रुप में। अगर मैं बात करूँ आर्की बैक्टीरिया के बाद दूसरे नंबर पर अगर हम बात करें तो वो है हमारा यू बैक्टीरिया। कौन सा? You, you bacteria. You जहाँ वर्ड आ जाए, जहाँ वर्ड क्या आ जाए बेटा, यू आ जाए, यू का मतलब क्या है? ट्रू। यू मतलब ट्रू बैक्टीरिया, ट्रू बैक्टीरिया। ये बैक्टीरिया कैसे होते हैं? बिल्कुल ट्रू होते हैं, ओरिजिनल तरीके के, है ना। और इनके अंदर क्या है, क्वालिटीज इनसे थोड़ी सी कम होते हैं। ये तो क्रिटिकल कंडीशन पे जीते हैं, लेकिन ये क्या है, नॉर्मल जीते हैं, है ना। इस एक्सट्रीम कंडीशंस पे ये मर सकते हैं, ठीक। तो you bacterias ये होते हैं बेटा, जैसे नॉस्टॉक एनाबीना से लेकर, है ना, हमारी रूमिनेंट में रहने वाले या फिर, अ, एनिमल्स के रूमिनेंट में, और हमारे भी अंदर गट में रहने वाले जैसे E coli bacteria, all are you bacteria, वो सभी कौन है? You bacteria है। अगर बेटा मैं बात करूँ तो ये क्या है, फिलामेंटस ब्लू ग्रीन एल्गी है, नॉस्टॉक है। क्या है? नॉस्टॉक, है ना, नॉस्टॉक है, एनाबीना है। ये क्या करते हैं, अ, नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प कर देते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करते हैं। एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को क्या करते हैं, ये फिक्स करते हैं, ठीक है। म्यूसिलेजिनस शीथ होता है, ऊपर कवरिंग है, म्यूसिलेजिनस शीथ है, हेट्रोसिस्ट है ना, ये सिस्ट टाइप की स्ट्रक्चर है बीच बीच में, हेट्रोसिस्ट है। अगर बात करी जाए बेटा रिप्रोडक्शन की, बैक्टीरिया रिप्रोड्यूस कैसे होते हैं, तो कॉमनली बैक्टीरिया बाइनरी फिजन से रिप्रोड्यूस होते हैं, कुछ बैक्टीरिया सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू भी रिप्रोड्यूस होते हैं, है ना। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या कॉन्जुगेशन ट्यूब बन जाती है और जेनेटिक मटेरियल क्या हो जाते हैं, एक्सचेंज हो जाते हैं। डीएनए का एक्सचेंज ही तो वही तो हो गया, दो गैमेट्स का फ्यूजन या फिर दो जेनेटिक मटेरियल का फ्यूजन हो गया सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो बेटा यहाँ पर क्या होगा, पहले एक बैक्टीरिया, अगर मैं बात करूँ बैक्टीरिया के डिवीजन की, तो कोई भी एक बैक्टीरिया है, उस बैक्टीरिया के अंदर डिवीजन होने से पहले जेनेटिक मटेरियल डिवाइड होगा। क्या डिवाइड होगा? जेनेटिक मटेरियल या डीएनए रेप्लिकेट होगा। धीरे धीरे जो डीएनए है वो ज़्यादा हो जाएगा और सेल का एनलार्जमेंट हो जाएगा थोड़ा सा। जैसे ही सेल का एनलार्जमेंट हो जाएगा तो ये डीएनए दो पोर्शन में, दो पार्ट्स में डिवाइड होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर बेटा एक ग्रोव बनना स्टार्ट होगी। ठीक है, ग्रोव बनना स्टार्ट हो जाएगी और फाइनली एक बैक्टीरिया से दो बैक्टीरिया डिवाइड हो जाएँगे। एक बैक्टीरिया से कितने बैक्टीरिया बन गए बच्चे? दो बैक्टीरिया बन गए। ठीक है, and two bacteria get separated. तो एक सेल से कितनी बन गए? दो सेल बन गए। ठीक है, तो अब ये क्या हो गया? बाइनरी फिजन, बाइनरी फिजन हो गया। जैसा आपने टेंथ में भी पढ़ा था आ, अमीबा के अंदर, है ना, कि बाइनरी फिजन हो जाता है, एक से दो बन जाते हैं। पहले कैरियोकाइनेसिस फिर साइटोकाइनेसिस। ऐसे यहाँ पर भी जेनेटिक मटेरियल का पहले बंटवारा हुआ, उसके बाद साइटोप्लाज्म का बंटवारा हुआ है। बेटा एक और यहाँ पर टॉपिक है, वो है स्मॉलेस्ट सेल, स्मॉलेस्ट सेल है पीपीएलओ, पीपीएलओ। पीपीएलओ क्या है? पीपीएलओ है pleuro pneumonia like organism, pleuro pneumonia like organism, और उसका नाम है माइकोप्लाज्मा। क्या? माइकोप्लाज्मा। बेटा माइकोप्लाज्मा जो है वो क्या है? Without cell wall. अगर माइकोप्लाज्मा की बात करूं तो माइकोप्लाज्मा में क्या है? नो सेल वॉल, कोई भी सेल वॉल नहीं है। ठीक है, नो सेल वॉल, सिर्फ क्या है, इस तरीके की स्ट्रक्चर है, राउंड स्ट्रक्चर है, है ना। और यहां पर अंदर क्या है, इसके अंदर जेनेटिक मटेरियल, जेनेटिक मटेरियल है। ठीक, तो ये माइकोप्लाज्मा है ना, स्मॉलेस्ट ऑर्गेनिज्म है, पीपीएलओ इनको बोलते हैं। तो ये भी बैक्टीरियाज के ग्रुप में ही आते हैं। और प्यारे बच्चों जो पीपीएलओ है, है ना, जो प्लूरो न्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म है, ये बैक्टीरिया भी, ये भी बैक्टीरिया आ, कुछ डिजीज कॉज भी करते हैं। ठीक है, माइकोप्लाज्मा, फाइटोप्लाज्मा कुछ एनिमल्स की भी क्या है, डिजीज कॉज करते हैं, एनिमल्स में भी डिजीज कॉज करते हैं। तो बेटा यू कैन ड्रॉ इजीली, आप डायग्राम यहाँ बाइनरी फिजन देख रहे हैं, उसके बाद ये बाइनरी फिजन था जहां पर जेनेटिक मटेरियल था, इसको रिमूव किया गया है। एनसीईआरटी से डायग्राम मैंने शो किया है। अगर हम डायग्राम की बात करें, ठीक है, अगर हम डायग्राम की बात करें तो डायग्राम के अंदर ये बैक्टीरिया का डायग्राम है जिसको आप इजीली ड्रॉ कर सकते हैं। तो बच्चों बने रहिएगा, नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे हम monera के बाद प्रोटिस्टा। कौन सा टॉपिक स्टार्ट करेंगे? प्रोटिस्टा, ठीक है। तो इसके बाद बच्चों प्रोटिस्टा में हम समझेंगे कि जो प्रोटोजोअन्स हैं वो किस तरीके से काम कर रहे हैं, है ना। जो प्रोटोजोअन्स हैं, प्रोटोजोअन्स में कैसे कार्य हो रहा है, ठीक है। तो ठीक है बच्चों, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।